स्वागत है आपका current affair with Akarsh में। आज के यानी 26 नवंबर 2023 के current affair को जानेंगे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। Question number one, Stars Asian International Film Festival में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला? सही आंसर है option number C, Ishwak Singh. Ishwak Singh को Stars Asian International Film Festival में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला। इन्हें इनकी फिल्म बर्लिन के लिए ये अवार्ड दिया गया। क्वेश्चन नंबर टू, आईसीसी ने किस खिलाड़ी पर छह साल का प्रतिबंध लगाया? सही आंसर है option number B, Marlon Samuels. West Indies के खिलाड़ी मार्लन सैमुअल्स पर आईसीसी ने अमीरात cricket बोर्ड में एंटी करप्शन कोड का उल्लंघन करने का दोषी पाए जाने पर छह साल का प्रतिबंध लगाया। क्वेश्चन नंबर थ्री, किस राज्य के पर्यटन मिशन को यूएनडब्ल्यूटीओ से वैश्विक मान्यता मिली? सही आंसर है option number C, Kerala. Kerala राज्य के पर्यटन मिशन को यूएनडब्ल्यूटीओ ने अपनी वैश्विक मान्यता दी। क्वेश्चन नंबर फोर, इमाद वसीम ने इंटरनेशनल cricket से संन्यास ले लिया, ये किस देश के खिलाड़ी हैं? सही आंसर है option number C, Pakistan. Pakistan के क्रिकेटर इमाद वसीम ने इंटरनेशनल cricket से अपने संन्यास की घोषणा कर दी। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में भारत और किसके बीच सेमीकंडक्टर समझौता हुआ? सही आंसर है option number D, European Union. European Union और भारत के बीच सेमीकंडक्टर समझौते पर हस्ताक्षर हुए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस देश ने भारत में स्थायी रूप से अपना दूतावास बंद किया? सही आंसर है option number A, Afghanistan. Afghanistan ने अपना दूतावास भारत में स्थायी तौर पर बंद कर दिया। क्वेश्चन नंबर सेवन, अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? सही आंसर है option number C, Bharat. Bharat अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन की अध्यक्षता करेगा। क्वेश्चन नंबर एट, भारत नेपाल संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण 2023 का आयोजन कहां हो रहा है? Question number option number A, Pithoragarh. Pithoragarh में भारत नेपाल संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण का आयोजन हो रहा है। इस बार इसका सत्रहवां संस्करण है। क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप खिताब जीतने वाली दूसरी सबसे कम उम्र की खिलाड़ी कौन बनी? सही आंसर है option number B, Anahat Singh. Anahat Singh राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप में खिताब जीतने वाली दूसरी सबसे कम उम्र की खिलाड़ी बनी।
Question number ten, BCCI hundred women's 2023 की सूची में कितनी भारतीय महिलाएं शामिल हुई? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी चार। बीसीसी हंड्रेड वुमेन्स 2023 की सूची में चार महिलाएं शामिल हुई, जिसमें अभिनेत्री दिया मिर्जा, क्रिकेटर हरमनप्रीत कौर, फोटोग्राफर आरती कुमार राव और तिब्बती बौद्ध नन जेत्सुन्मा तेंजिन प्लामो हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, दुनिया के सबसे बड़े सौर विद्युत संयंत्र का उद्घाटन किसने किया? सही आंसर है option number D UAE. UAE यानी यूनाइटेड अरब एमिरेट ने दुनिया के सबसे बड़े सौर विद्युत संयंत्र का उद्घाटन किया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, नम्मा कमला प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ हो रहा? सही आंसर है option number C Bengaluru. Bengaluru में नम्मा कमला प्रतियोगिता का आयोजन हो रहा है। ये आयोजन 25 और 26 नवंबर को हो रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का आयोजन कहाँ होगा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी नई दिल्ली। नई दिल्ली में खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का आयोजन होगा। खेलो इंडिया में पैरा गेम्स पहली बार शुरू हुआ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गिल्ट वाइल्डर्स किस देश के अगले प्रधानमंत्री बनेंगे? सही आंसर है option number D Netherland. Netherland के अगले प्रधानमंत्री गिल्ट वाइल्डर्स बनेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर सिंह का शहीद दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 26 नवंबर। हर साल 24 नवंबर को गुरु तेग बहादुर शहीद दिवस मनाया जाता है। 1675 में औरंगजेब के आदेश पर दिल्ली में चांदनी चौक में जल्लाद जलालुद्दीन ने अपनी तलवार से गुरु साहिब का शीश धड़ से अलग कर दिया। लाल किले के सामने आज उसी जगह पर गुरुद्वारा शीशगंज साहिब स्थित है। चलिए आ जाते हैं आज के यानी 26 नवंबर के इतिहास की ओर। 1885 में पहली बार उल्का पिंड की तस्वीर ली गई। 1921 में देश में श्वेत क्रांति के जनक माने जाने वाले वर्गीस कुरियन का जन्म हुआ। 1932 में महान क्रिकेटर डॉन ब्रैडमैन ने प्रथम श्रेणी cricket में 10,000 रन बनाए। उन्नीस सौ उनचास में आजाद भारत के संविधान पर संविधान सभा के अध्यक्ष ने हस्ताक्षर किया। उन्नीस सौ उनचास में भारतीय संविधान सभा ने संविधान को अपना लिया। 1960 में भारत में पहली बार लखनऊ और कानपुर के बीच टेलीफोन की एसटीडी सेवा शुरू हुई।
उन्नीस में फ्रांस की रेंस नदी के मुहाने पर विश्व के पहले ज्वारीय ऊर्जा संयंत्र ने काम करना शुरू किया। उन्नीस सौ सड़सठ में लिस्बन में बादल फटने के से करीब 450 लोग मारे गए। 1976 में वॉर्सो संधि संगठन संयुक्त सचिवालय की स्थापना की गई। उन्नीस सौ तिरासी में हथियारबंद डकैतों ने लंदन में हिथ्रो एयरपोर्ट पर ढाई करोड़ पाउंड के सोने की लूट कर ली थी। उन्नीस सौ चौरासी में इराक और अमेरिका ने कूटनीति संबंधों को पुनः स्थापित किया। 2001 में नेपाल में 200 माओवादी विद्रोही मारे गए और देश में आपातकाल लागू हुआ। 2005 में भारत के विजयपत सिंघानिया ने सबसे गर्म हवा के गुब्बारे की उड़ान का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया, जो उनहत्तर हजार आठ सौ बावन फीट तक पहुँच गया। 2008 में ताज होटल समेत मुंबई के कई स्थानों पर आतंकवादियों ने हमले किए। इसमें हमले में एक सौ चौंसठ लोग मारे गए। 2012 में अरविंद केजरीवाल ने आम आदमी पार्टी के नाम से नए दल, राजनीतिक दल का गठन किया। Thank you very much. अगर आप लोग को ये वीडियो सेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।